studyiq ias अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जी ट्वेंटी के एनर्जी मिनिस्टर्स की एक मीटिंग को वर्चुअली संबोधित किया जा रहा था। यहाँ पर उन्होंने दो मेन मुद्दों को उठाया। पहला, उन्होंने कहा कि यदि हमें अपने प्लैनेट को ग्रीन करना है, यानी कि एक एनर्जी ट्रांजिशन को अचीव करना है, तो जो ग्लोबल साउथ है, यानी कि जो डेवलपिंग कंट्रीज है, हमें उनको साथ लेकर चलना पड़ेगा, हमें उन्हें फाइनेंशियल भी मदद करनी पड़ेगी और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी करना पड़ेगा। दूसरा, उन्होंने इंडिया के अचीवमेंट्स के बारे में जिक्र किया। उन्होंने कहा कि भारत climate change के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को पूरा करने के लिए अब तक काफ़ी सारे लक्ष्यों को ऑलरेडी अचीव कर चुका है और आने वाले फ्यूचर के लिए भी हमने कुछ अपने प्लान्स रोल आउट किए हैं और इसके बारे में उन्होंने जी ट्वेंटी मिनिस्टर्स को काफ़ी डिटेल में बताया था। तो आज की क्लास में हम ये देखेंगे कि प्रधानमंत्री जी के द्वारा कौन-कौन से इनिशिएटिव्स का जिक्र इस मीटिंग में किया गया, जो भारत की climate change के प्रति जो अपनी कमिटमेंट्स हैं उनकी एक जो रूपरेखा है वो दिखाते हैं। तो एज अ सिटीजन आपको पता चलेगा कि हम कितना शानदार काम कर रहे हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं। और एज अ UPSC एस्पिरेंट जब भी आप renewable energy पर कोई आंसर लिखें तो इन सारे इनिशिएटिव्स का आप जिक्र कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे मार्क्स आपको मिल जाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। मोदी जी का कहना यह है कि भारत ने जो Non-Fossil Energy की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी का एक टारगेट अपने लिए रखा था, उसको हमने नौ साल पहले ही अचीव कर लिया। तो अब हम और महत्वाकांक्षी लक्ष्यों को जो है लेकर चल सकते हैं। इसलिए उन्होंने ये कहा है कि बाय 2030 हम अपनी टोटल एनर्जी में से 50% जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी होगी वो Non-Fossil Energy से अचीव कर लेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि सोलर पावर एनर्जी की बात हो या फिर विंड पावर एनर्जी की बात हो, भारत एक ग्लोबल लीडर के रूप में जो है निकलकर सामने आ रहा है। और भारत की इन सफलताओं को दिखाने के लिए उन्होंने डेलीगेट्स को आमंत्रित भी किया कि आप आकर इंडिया में जो पावागढ़ सोलर पार्क है और जो मोढेरा सोलर विलेज है इसको विजिट भी कर सकते हैं। यहाँ पे मोदी जी के द्वारा कुछ आंकड़ों का जो है जिक्र किया गया, जैसे उन्होंने ये कहा कि हम भारत में जो है एलपीजी कनेक्शन दे चुके हैं करीब 190 मिलियन जो हमारे सिटीजन्स हैं, और आने वाले टाइम में हमारा जो लक्ष्य है वो ये है कि हम 90% जो अपनी पॉपुलेशन है उसको पाइप्ड गैस जो है उपलब्ध करा दें। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो फाइनेंशियल ईयर 2014 और 15 से अगर आप कंपेयर करो 2022 और 23 में, तो जो टोटल एलपीजी सेल हुई है उसमें 64% की ग्रोथ देखी गई है। दरअसल भारत सरकार का टारगेट ये था कि जो महिलाएं बेसिकली जो परंपरागत बेसिकली एनर्जी के सोर्सेज होते हैं उनको जो यूज़ करती हैं और उसकी वजह से जो हेल्थ इफेक्ट आते हैं वो धीरे धीरे ख़त्म हो और एक क्लीन एनर्जी जो है हम अपने सिटीजन्स को दे पाएँ। दूसरा उन्होंने जिक्र किया ग्राम उजाला स्कीम का। 2015 में भारत सरकार की तरफ से एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया था कि हम जो एलईडी बल्ब्स हैं उनका जो है डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे और बहुत ही ज़्यादा सस्ते रेट पर, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर करेंगे ताकि कोई भी उसको खरीद सके। और धीरे-धीरे ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट एलईडी डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम बन गया है और इसकी मदद से हमने जो एनर्जी सेविंग की है वो काफ़ी ह्यूज है। जैसे आप देख सकते हो कि जो 45 बिलियन यूनिट एनर्जी पर ईयर जो है भारत के द्वारा सेव की गई है। करीब आप देखेंगे 36.78 करोड़ बल्ब्स जो है एलईडी वो डिस्ट्रीब्यूट किए जा चुके हैं और ये 2021 का डेटा है। अभी तो और भी ज़्यादा इसमें जो है बेसिकली चीज़ें हो चुकी है और इलेक्ट्रिसिटी बिल में जो सेव हुआ है उससे हमें करीब उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए की जो है बचत हुई है। इसके अलावा देखिए एनर्जी को लेकर एक और स्कीम जो है प्रधानमंत्री जी के द्वारा बोली गई जो है आपकी पीएम कुसुम योजना, इसके बारे में भी डिटेल से देखेंगे, बट उससे पहले इंपॉर्टेंट है एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम के बारे में जानना, क्योंकि यहाँ पे भारत काफ़ी बेहतर जो है अपना प्रदर्शन कर रहा है। आप सब जानते हैं कि एनर्जी के लिए अगर हमें पेट्रोल या डीजल चाहिए तो नेचर ने हमें इससे नहीं नवाजा है और हमें इसका जो है बेसिकली इंपोर्ट करना पड़ता है, अच्छा खासा बिल आता है इंपोर्ट का। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि पेट्रोल में एथेनॉल को ब्लेंड किया जाए। जितना हम एथेनॉल ब्लेंड करेंगे उतना ही हमें पेट्रोल कम खर्च करना पड़ेगा, कम लेना पड़ेगा, उतना जो हम अपनी सेविंग कर पाएंगे। तो जो एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम है यहाँ पर 2022 में ही 10% एथेनॉल को पेट्रोल में ब्लेंड करने का जो टारगेट था वो भारत ने अचीव कर लिया था। अब इंडिया की तरफ से एक नया प्लान रोल आउट किया गया है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि भाई बाय 25-26 तक हम पेट्रोल के अंदर 20% एथेनॉल को ब्लेंड करेंगे, यानी कि हमने अपने जो लक्ष्य को क्या है सीधे दुगना कर दिया है। यहाँ पे कहा गया है कि जो एथेनॉल प्रोडक्शन कैपेसिटी है पूरे भारत में वो बेसिकली 700 करोड़ लीटर है, उसको 1500 करोड़ लीटर पर हम लेकर जा रहे हैं। इसका सीधा सा मतलब है कि हमें 1500 करोड़ लीटर पेट्रोल की कम जरूरत पड़ेगी। इसके बाद दूसरी बात आती है ग्रीन हाइड्रोजन मिशन की। तो हाल ही में जो है ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का जिक्र आपने कई बार सुना होगा, मैंने डिटेल में वीडियो भी बनाई है। भारत की तरफ से ये कोशिश की जा रही है कि ग्रीन हाइड्रोजन का हम अपने यहाँ पर जो है बेसिकली एक तरीके से प्रोडक्शन करें और इंडिया में एक लीडिंग एक्सपोर्टर के रूप में जो है हम सामने आए, ताकि एक एनर्जी सोर्स पर हमारा भी अपर हैंड हो। यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर हम ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के लक्ष्यों को अचीव कर पाते हैं तो फॉसिल फ्यूल इंपोर्ट में 1 लाख करोड़ के जितनी जो है बचत कर पाएंगे और साथ ही कार्बन डाइऑक्साइड में करीब 50 million metric ton per annum का जो अमीशन है उसको कट कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए अभी उन्नीस हज़ार सात सौ 44 करोड़ रुपए जो हैं सरकार की तरफ से जो हमारा फाइनेंशियल ईयर 2023-24 है इससे लेकर जो हमारा फाइनेंशियल ईयर 29-30 है वहाँ तक के लिए दिए गए हैं। और काफ़ी वॉरफुट लेवल पर हाइड्रोजन, वो भी ग्रीन हाइड्रोजन, इसके प्रोडक्शन को लेकर जो है यहाँ पर काम किया जा रहा है। इसके बाद प्रधानमंत्री जी ने जिक्र किया है one sun one world one grid का। तो देखिए भारत के द्वारा इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसका जो है शुभारंभ किया गया था। यहाँ पर कोशिश ये की गई थी कि सूर्य का जो बेसिकली एक एनर्जी है उसका मोर यूटिलाइजेशन हम कैसे कर सकते हैं, इसके लिए आईएसए लाया गया था। इसी आईएसए में हमने वर्ल्ड के लेवल पर एक ग्रिड की परिकल्पना की है कि हम सारे जो हैं कंट्रीज के ग्रिड्स को आपस में कनेक्ट करें, वर्ल्ड के लेवल पर एक ऐसा ग्रिड बन जाए कि हर किसी को हर वक्त एनर्जी जो है मिल पाए। तो ये पहला ऐसा इंटरनेशनल नेटवर्क बनेगा जो सोलर पावर ग्रिड्स को क्या है आपस में इंटरकनेक्ट कर देगा और एक लार्ज स्केल का जो सोलर पावर स्टेशन है वो दरअसल यहाँ पे हमें दिखाई देगा, राइट है। अ, इसको काफ़ी सारे फेजेस में जो है बेसिकली टारगेट किया जा रहा है। फेज वन में Middle East, South Asia, South East Asia को कनेक्ट करेंगे। फेज टू में जो बेसिकली है जो एनर्जी रिसोर्सेज रिच रीजन्स हैं उनको आपस में जो है कनेक्ट किया जाएगा और फेज थ्री में जो है एक ग्लोबल इंटरकनेक्टेडनेस जो है यहाँ पे अचीव कर ली जाएगी। तो ये वो कहते हैं कि, अ, प्रधानमंत्री का कहना ये कि मेरा बहुत ही स्ट्रॉन्ग ये बिलीव है, अगर हम इसको कर पाते हैं तो ह्यूमैनिटी के लिए हम यहाँ पे काफ़ी बेहतर काम कर पाएंगे। देन इसके बाद प्रधानमंत्री ने लाइफ इनिशिएटिव की बात की है। ये दरअसल एक अवेयरनेस इनिशिएटिव भारत सरकार की तरफ से चलाया गया था, लाइफ फॉर एनवायरनमेंट। यहाँ पे दरअसल ये कहा जा रहा है कि हर एक इंसान को अपने जीवन को इस तरीके से जो है बिताना चाहिए, इस तरीके से जो अपनी लाइफ को लेकर चलना चाहिए कि एनवायरनमेंट का बेसिकली हम साथ रखें, उसमें एनवायरनमेंट फ्रेंडली लाइफ स्टाइल की बात यहाँ पे कही जा रही है। देखो भारत के बारे में माना जाता है कि हमारी प्राचीन सभ्यता उन सिद्धांतों पर चलती थी कि हम प्रकृति को बेसिकली साथ लेकर चलते थे। हम हमेशा एक sustainable development की बात करते आ रहे थे। तो हमें अपनी जो यूथ है और जो बेसिकली दुनिया है उनको वापस से इन सिद्धांतों के बारे में बताना है कि भारत की जो प्राचीन सभ्यता है वो हमेशा से ही जो प्रॉब्लम्स आज हम फेस कर रहे हैं उनका सॉल्यूशन देते आ रही है। तो लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, इसको एक वन वर्ल्ड मूवमेंट के रूप में जो है कॉप ट्वेंटी सिक्स जो समिट हुआ था वहाँ पे लॉन्च किया गया था। एक एनवायरमेंटल कॉन्शियस लाइफ स्टाइल जो है सबका हो, इस पर यहाँ पे जोर दिया जा रहा है, यानी कि सस्टेनेबल आपकी लिविंग हो और जितना ज़्यादा आप एनर्जी को कंजर्व कर सकते हैं ये हो।
लास्ट में प्रधानमंत्री जी ने बात की कि one earth one family one future, हमें इसको लेके चलना होगा जब तक पूरी दुनिया एकजुट होकर काम नहीं करेगी और ये जो डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज के बीच की खाई है, जब तक हम इसको ख़त्म नहीं करेंगे तो ये वन फ्यूचर हम अचीव नहीं कर पाएंगे। एंड ये थीम जो है भारत की तरफ से इस बार जी ट्वेंटी के लिए भी रखी गई है। ये तो आपको पता ही होगा कि भारत जो है इस साल के लिए जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। तो हमारी जो है प्रायोरिटीज़ है कि हम एक वन अर्थ है, वन हमारी ये फैमिली है, वन हमारा फ्यूचर है, इसको लेकर जो है काम करें। यहाँ पर देखिए मैं आपको एक डाटा दिखाना चाहूँगी कि 2030 में और 2024 में, सॉरी 2023 में 2024 में, है ना, जो आपकी इमर्जिंग और डेवलपिंग देश हैं वो देखिए वर्ल्ड की ग्रोथ में कितना योगदान दे रहे हैं। 2022 में जहां 67% योगदान इन इमर्जिंग और डेवलपिंग कंट्रीज से आ रहा था, वहीं 2023 में 82% आ रहा है और 2024 में 81% आएगा। यानी कि आने वाले समय में जो विश्व की अर्थव्यवस्था का इंजन चलेगा, ठीक है, इसको जो फ्यूल देगा वो होगी हमारे इमर्जिंग और डेवलपिंग कंट्रीज। दैट्स वाई प्रधानमंत्री जी का कहना ये है कि आप ग्लोबल साउथ को जो है साथ लेकर चलिए और एक एनर्जी ट्रांजिशन, यानी कि जो फॉसिल फ्यूल बेस्ड एनर्जी होती है उससे जो आप ग्रीन एनर्जी सोर्सेज की तरफ जा रहे हो, ये तभी साकार होगा जब आप डेवलपिंग कंट्रीज को फाइनेंशियली मदद करेंगे, उनको टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेंगे। तो ये कुछ वैसे इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं जिनका ना सिर्फ प्रधानमंत्री जी के द्वारा जिक्र किया गया है, बल्कि जो इंटरनेशनल एनर्जी एसोसिएशन है, राइट है, या फिर जो यूनाइटेड नेशन है और अदर जो बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, उन सब के द्वारा भी भारत की जो है तारीफ की जाती है इन इनिशिएटिव्स को लेकर। और भारत के बारे में पहले ये माना जाता था कि हम लक्ष्य तो निर्धारित कर लेते हैं, उनको अचीव नहीं कर पाते, बट एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम की बात हो या फिर non fossil non fossil fuel based energy की बात हो, भारत ने ये कर दिखाया है कि हम सिर्फ योजना ही नहीं बनाते हैं, हम उन योजनाओं पर काम भी करके दिखा सकते हैं। तो this is all about the video. ये उनकी एक मीटिंग के बारे में था और ये एक पूरी जर्नी थी भारत की renewable energy ट्रांजिशन की तरफ। इसी के साथ ही मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताना चाहूँगी। UPSC IAS के लिए ऑप्शनल पढ़ना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि जीएस की तैयारी करना। And that's why study IQ की तरफ से जो भी आपके मेजर इंपॉर्टेंट ऑप्शनल्स हैं उनके लिए ग्रैंड सेल लेकर यहाँ पर हम आए हैं। ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई तक आपको कोई भी ऑप्शनल आप चूज़ कर लीजिए, केवल 14,000 में जो है अवेल हो जाएगा। आपको बस यूज़ करना होगा आपका faculty code that is Prachi live. अगर आप ऑप्शनल के बैच के बारे में या जो हमारा पी टू आई बैच है, प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच, जिसमें हम आपकी पूरी पढ़ाई करवाते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं या जो भी मैंने आपको अभी पढ़ाया इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं UPSC विद प्राची। यहाँ पर मैं आपसे लेती हूँ विदा। अपना बेहद ध्यान रखिएगा, अपनों का ध्यान रखिएगा। Thank you so much everyone. जय हिंद।
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।